दियर स्टुएंट्स गुड मार्निंग आज के इस वीडियो में हम समस्त लोग फ्यूचर कांटी निवस्टेंस का अनुबाद बनाने के विशे में डिस्कुसन करेंगे इसके पहले हम समस्त लोगों ने ट्रांसलेशन के अंतरगत ही प्रिजेंट टेंस और उस प्रिजेंट टेंस के अंतरगत प्रिजेंट इंडिफिनिट टेंस, कांटी निवस्टेंस, पर्फेक्ट टेंस और पर्फेक्ट आंटी निवस्टेंस का ट्रांसलेशन बनाने के विश में रिक्साशन किया है और साथ ही साथ में फ्यूचर इंडिफनिट टेंस का अनवाद कैसे बनाते हैं इस विषय में भी हम समस्त लोग चर्चा कर चुके हैं इन सभी बातों की ठीक से जानकारी मैं सोचता हूँ हो गई होगी यदि किसी को किसी प्रकार की समस्या का समाधान करना है तो निच्चित रूप से वो हमारे डिस्क्रप्शन बाक्स में जाकरके इन से सम्मंधित अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं और ज्यादा नुबता करके सीधे मैं आपको इस फ्यूचर कांटीनुए स्टेंस के अनुबाद को बताने के विशे में आपसे चर्चा करता हूँ उसके पहले हम आपको एक बात और भी इसमर करा देना चाहता हूँ कि यदि आप इस टेंस को भी अच्छी प्रकार से सबहना चाहते हैं आपके दिमाग में बात है कि हम इस टेंस को बनाने में बहतर रहें तो आप हमारे इस वीडियो को भी प्रारम से लेकर अंध तक अवस्ति देखें जिससे आपको हर प्रकार की समस्या का हर प्रकार की संदेह का निवारन हो सके तो आजए देखते हैं future continuity sense कि पहिछान कैसे करते हैं सबसे पहले हम जो पहिछान कर लेंगे कि यह कि निष्शत रूप से हम उसका अन्वाज करने में समर्थ हो जाएंगे सबसे पहले जैसा कि बोर्ड पर आपके सामने मैंने दिख रखा है रोशेशन फ्यूचर कांटि इनुवर्श्टेंस आर्था इसके विशे में आज हम डिस्कुसान कर रहे हैं यहां यह पहिंचान लिखी हुई यानि संटेंस की कैसे पहिंचान करते हैं हम लिखेंगे कि इस टेंस में कार का भूद काल में धबिस्तिकाल में धबिस्तिकाल इसको हम इंग्लिश में कह सकते हैं फ्यूचर टेंस इस टेंस में कार का भविस्तिकाल में जारी रहना पाया जाता है पाया जाता है अर्थात हिंदी वाक्ति के अंत में रहा होगा रही होगी रहे होंगे शब्द आते हैं बहुत ही इजी तरीका है जैदि आपने थोड़ा भी संटेंस पर इस बात पर ध्यान दे दिया तो निशित रूप से आपको संटेंस में पहचानने में कोई कमी आएगी ही नहीं और जदि आपने कहीं संटेंस को ठीक से पहचान लिया तो मैं ऐसा विश्वास करता हूं कि निश्चित रूप से आप उसका अनबाद बनाने में भी समर्थ हो जाएंगे क्योंकि आपके लिए हमने जहां पर ये पहचान लिखी है ठीक उसी पहचान के साथ में मैंने आपको किस प्रकार से अनबाद बनाना है इस टेंस में उसका फार्मूला भी मैं आपको दे रहा हूं तो देखिए सबसे पहले इस बात को ही उना एक बार क्लियर कर लेते हैं इस टेंस में कारिका भविस्तिकाल में जारी रहना पाया जाता है यानि जैसे मैंने कह दिया या मोहन एक पत्र लिख रहा होगा फ्यूचर टेंस में भविस्तिकाल में बाजारीय की मोहन पत्र लिख रहा होगा या तुम अपना काम पूरा कर रहे होगे गीता गीत गार ही होगी संदीप पीछे से हस रहा होगा यानि इस प्रकार के वाक्यों में कारे भविस्तिकाल में जारी रहता है अर्थात हिंदी वाक्यों के अंत में रहा होगा रही होगी रहे होंगे आधी सब्द आते हैं सीधा से इसका पहिंचान है अब इस पहिंचान के बाद में जब हमें पहिंचान पता चल गई तो हम अनुवाद का नियम है अब देखें देशा कि हमने आपको पहले बताया है सब कुछ इस नियम पर ही इस बात पर ही हमारा पूरा पूरी बात हमारी डिवेंड करती है क्योंकि यह कि हम यह नियम जान गए और इस नियम को अच्छी तरह से पालन करना हमें सीख लिया कहां पर इ से सीख ली तो निशित रूप से हम जो चाहते हैं हमारा सेंटेंस गलत हो ही नहीं सकता है अब देखें अनुबात का नियम क्या होता है कि आई वी के साथ कि शायर कि तथा अन्य करता अर्था अन्य करता अधर सब्जेब्स के साथ विल का प्रियोग करते है अब यहां पर यह सामान सी बात है यानि कैसा भी संटेंस जब हम इस टेंस में बनाएंगे तो वहां पर यह हमारे साथ में आई और वी आया हो तो उसके साथ में हम शायर का प्रियोग करेंगे उसके अत्रीक्त यदि आई और वी को छोड़ दिया जाए कोई दूसरा सब्जुक्त दे दिया जाए तो हम वहां पर विल का प्रियोग करेंगे अब इस इतनी बात समझने के बार में हम आपको सीधा सीधा फार्मूला बताते हैं उस फार्मूले के आधार पर आप पूरे सेंटेंस का अनबात बन प्रेस शायल भी अथवा विल भी प्रेस वरफ फैस्ट प्रेस आई एंडी और आइट लाश्ट आपजेक्ट देखिए यही आपका यह फार्मूला है इस फार्मूले को यदि आपने अपलाई कर दिया तो निश्चित रूप से आप फ्यूचर कांटीन वेस्टेंस का असर्टिव संटेंस और असर्टिव संटेंस का भी एक भाग और काट अफर्मेट्यू या पाजिटिव संटेंस बनाने में आप सीख जाएंगे अब एजाम्पल देखिए इसी का पहड़ा एजाम्पल है शीता खाना बना रही होगी अब यहां पर सबसे पहले हम इस संटेंस में टेंस की पहचान करेंगे तो जैसा कि उपर मनें बताया है रहा होगा रही होगी आया होगा तो यहां पर क्या होगा रही होगी लिखा है अर्थाते संटेंस हमारा फ्यूचिर कांटिनोस टेंस में आ गया अब इतना जानने के बाद में दूसरी बात हमने देख लिया कि बिल्कुल स्वाग की लिखा है यानि ना तो इसमें पहले क्या लिखा है ना कहीं नहीं लिखा है सीधा ऐसा वाकि लिखा है आर्थाते हमको एक सूचना दे रहा है सीधा के विशे में सूचना प्राप्त हो रही आर्थाते हमारा असर्टिव संटेंस के अंतरगत अफर्मेटिव संटेंस हुआ तो अब जब किस सेंटेंस के आनवाद बनाएंगे तो लिखा है आई भी के साथ में सायर तथा अन सब्जेट के साथ में विल का प्रयोग करते हैं तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर सब्झेट है ऑज शीता तो अब शीता में इसके दान में चैनलबी और विल में शिल्व लगाएंगे को न शीता हो मिल भी कहना बनाना को टुल मिए बनाना होता में कुकिंग यहां लिखा आया वर्फ़स्ट प्लेसा हैं जी कुकिंग फिर आप देट है खाना कुकिंग दाफूट को इस मारा यह संटेंस कंप्लीट हुआ उधारन के लिए दूसरा आपके सा मने दे रहा हूं उस को देखिये और हमारे संटेंस को बनाने से पहले आप भी उसको यह क्या है तो अपने aurus पार कर सकते हैं और उसके बाद में आप यहाँ पर मैस करें कि舒 do संटेंस वही है जो सर्में बोर्ड पर बनाया है कि सेकेंड संटेंस सेकेंड एग्यामपल कि लड़के कख्षा में कि शोर मचा रहे होंगे अब जब इस सेंटेंस को देखेंगे तो यहां पर सब्जेक्ट लिखा था देखें सीटा तो सीटा के साथ में मैंने विर्वी का हिल्च किया और यहां पर लड़के अब यहां पर भी हमको ध्यान देना मैंने पहले बदाया आई और वी के साथ में ही केवल शेयल का प्रयोग होगा अधर सब्जेक्ट के साथ में विल्का ही प्रयोग होगा तो ऐसी स्थिती में लड़की के अगरेजिया दिखेंगे दौए दव्गाइज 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 विल बी सर करना मेकिं अन्वाइज अब कार्च्छा में तो रिखेंगे दवर ड्लम्ही प्रयोग दिखेंगे दक्क्र तो रिखेंगे दवरेज़ों ब्लीमेटि अनौइज सोरас न clock यह आपके सामें च्टेशॉँ हुगा अब मनने जैसा कि आपको सजिस्ट किया था कि आप चाहें तो संटेश लिकर के आप सुएम अपना अवाज बना करके और संटेंस कर लें कि वास्तों में क्या मेरा संटेंस वही बनाए जो सर्णेंबोर्ड भर बनाया है तो निस्ष्ट तिरूप से आपको क्लियर हो जाएगा कि हां मैंने कुछ देखा है या मुझको फार्मूलाई का ज्ञान हो गया एक एजम्बल और आपका कि शत्यम कि अपना पार्ट कि याद कर रहा होगा अब इस संटेंस को भी जब देखेंगे तो पुना यहां पर शत्यम निखा हुआ है जब शत्यम है तो हम यह सिद्धे रिखेंगे शत्यम विल वी याद करना याद करने के लिए आपर लर्ण का यूज करेंगे अठा लिखेंगे विल वी लर्निंग अपना पार्ट मैंने पहले बताया था अपने इंग्रेजी जहां पर हीज होगी हीज लेशन अब यह मारा संटेस बन लेया अब थोड़ी सी बात आपको अतुना यहां पर हम क्लियर करना चाहते हैं अपने की अंग्रेजी अपने की अंग्रेजी ज्यादा तर लोग कोई भी विद्यारती मैं देखता हूं जो हमारे सामने बात आती है तो अपने की इंग्लिस मिस करते हैं कैसे जदि यही सब्दाया वाँ को यहींग्लिस में ही लिखते हैं लेकिन यहीं वहक के सांथ में आपने एंग्रेजी यह होती है तो वहीं थर्ड परसून का प्रोनावन है थर्ड़ पर्संन के लिए हम ही जी लिखते हैं अब हमको ध्यान देना चाहिए चाहे कोई थर्ड परसन का प्रोनावन आया हो तो भी हम यहां पर हिद रिखेंगे यह इसके अत्रिक्त यदि कोई नाम आया हो आठाथ मैस्कुलिन जेंडर आया हो तो भी हम वहां पर अपने के लिए हिज का प्रियोग करेंगे सब्सक्राइब आपने के लिए यहां पर अपने के लिए हिज का यूज किया गया यही कंडिशन है एक आपका आता है वह और यह वह अर्था सी यह आपका फेमिन जेंडर है अब जब यह फेमिन जेंडर होगा तो इसके साथ में अपने के लिए हर होती है इसी के साथ में फिर आता है आपका दे दे के साथ में अपने केंगरेजी देयर होती है और एक साथ में आपका आता है इट इट के साथ में अपने केंगरेजी इट होती है उसी के साथ में एक आपका होता है वी वी के साथ में अपने केंगरेजी आवर होती है एक सब्सक्राइब आपका आता है जिसकों कहते हैं you कि तुम तुम अपना कारी कर रहे होगे अर्थात you के साथ में अपने केंगरेजी योर लिखी जाती है अब इस प्रकार से हम देखते हैं कि यह अपने केंगरेजी भिन्द-भिन्द होती है यानि जरी कोई मैस्मिन जेंडर आदमी का नाम है, किसी लड़के का नाम है, तो अपने के इंग्रेजी हिज लिखेंगे, या कोई लड़की का नाम है, तो अपने के इंग्रेजी लड़की के साथ में हर लिखेंगे, या सी लिखा है, तो हर लिखेंगे, या दे लिखा है, त तो अपने के English देधे लिखें गे इसले तो अपने के अवर लिखेंगे इस प्रकार से आपके बात क्लियर वो गई होगी और emotions इस असर्टिव शन्टेंस के बार में हम बात करेंगे आपके सामने लिकिन टूट छंटेंस अब negative sentence आर्था नकार आत्मकवा कि सीधे सीधे फार्मूले पर बात करते हैं अधवा विल नाट बी प्लेस ग्वार्भ फार्मूला हमारे सामने आ गया इस फार्मूले के तहत है पुरा हम प्लेशन देखेंगे च्योंको उस एकजामपल के आधार पर हम यह क्लियर कर पाएंगे कि हमारा संटेंस सही है यह गलत है यह वास्तों में हम बनाना और सीख पाएं या नहीं पहराई यह बढ़ाई यह मेज नहीं बना रहा होगा अब यहाँ पर जब इसके अंपार पर आंगे तो हम लिखेंगे बढ़ाई किंग्लिज कार्पेंटर तो लिखेंगे दप कार्पेंटर विल यह आपके लिखा है विल नाट भी दा कार्पेंटर विल नाट भी मेंकिंग अटेवल अब वो यह पहला एक जांपर है इसके बाद में एक जांपर और आपके सामने इसी टेंस से सम्मंदित आपको दे रहा हूं कि जिस्ते आपको बहतर तरीके से इसको समझ सके मैं तुम्हारी प्रतीच्छा नहीं कर रहा हूंगा तुम्हारी प्रतीच्छा नहीं कर रहा हूंगा अब इसकी इंग्रिस बनाएंगे तो लिखेंगे आई अब यहाँ पर आई आ गया इसलिए यहाँ पर हम शैल नाट भी आई स्टाइल नाट भी वेटिंग वेट मिन्स इंतजार करना या प्रतीच्छा करना अब आई एंग यहाँ जो जाएगा वेटिंग ऑई सैनाट भी वेटिंग अध dif il एकिट भी अशॉफां niż को ब्रॉल ऑद में का ये साथा आफ इंगेर पर अंचना नेजिके अट्षॉ मॉत हो गया मिड़िए गएं कि शंटेंस आता है पोगा आता है इंट्रागेट्व शंटेंस अधाब सब्सक्युव रिचे और in THE रागर शंटेंस के एंट्राप्रैट्व शंटेंस में जैसा कि आप जानते हैं इस उत्क्रू का प्रकार होता है चाहिक पहला होता है कि आप पहलweg आने पर, जब क्या पहले होगा, तो हम सबसे पहले, शायर अथवा विल, प्लाइस सब्जेक्ट, प्लाइस बी, प्लाइस वारूट फार्स्ट, प्लाइस आई अन्जी, प्लाइस आप्जेक्ट, अब इंट्रागेटिव है, इसलिए, क्वेश्चन मार्क, कंपासरी है, यह हमारे सामने संटेंस आगया, और इसी के साथ में, जब यह क्या आया है, दूसरा, दूसरा है, क्वेश्चन वर्ड, वार्की के बीच में आने पर, अब जब यहाँ पर, क्या वाक्ति के बीच में आया होगा, या कोई क्वेश्चन वर्ड वाक्ति के बीच में आया होगा, तो सबसे पहले, क्वेश्चन वर्ड, प्लैस सब्जेक्ट, प्लैस विल, प्लैस सब्जेक्ट, बिल के दान में विल या शायल, प्लैस बी, प्लैस वर्ड वर्ड प्लैस आय एंजी, और उसके बाद में आप्जेक्ट, आइड़नाइस कुईश्चन मार्क, आपका ये फार्मूला तयार हो गया, अब यहा पर थे दो फार्मूले चलेंगे, इन दोनों फार्मूलों के अधार पर हम आपको सीधे-सीधे, इक जांपर बताएंगे, पहरा जांपर यहीं देख लेता हूँ, पहराज जांपर है, क्या अनवी, पात्र लिख रही होगी अब यहां पर देखे क्या पहले आ गया और यहां पर अन्वी एक लड़की का नाम है इसलिए इसके हिसाब से हमको नहीं क्या पहले लिखा है अर्थाज क्या पहले तो यह फर्मूला यहां पर अप्लाई करेंगे शायर या विल तो अल्वी है इसलिए हमें आपको लिखेंगे विल विल अन्वी बी राइटिंग और लेटर दूसरा एक्जामपर पुना उपर लिखता हूँ और दूसरा एक्जामपर हमारा जो होगा वो जिसमें क्या क्यों कहा कब कैसे वाकी के बीच में आएगा ऐसा आपका एक्जामपर राके एस अपने नौकर को क्यों डांट रहा होगा अब जब इसका हम अन्वाद बनाएंगे तो देखें क्यों बीच में आया है जब क्यों बीच में होता है तो सबसे पहले इसकी इंगलिस वाई वाई विल अब अब सब्जेक्ट वाई विल राकेस बी डाटना इसकोल्ड वाई विल राकेस बी इसकोल्डिंग अपने नोगर के लिए यहां पर हीं चरवेंट लिखेंगे अब इस प्रकार शें यहांमारा इंट्रोगेट्व शन्हेंस था जो अगरा शन्हेंस होता है वह आपका होता है इंट्रगेयर्ट्टिव में क्या पहले और नत्म बीच में आता है तो इसके लिये भी कोई फार्मूला आए जो उपर मैंने लिखाता सबसे पहले क्या पहले होता है क्या पहले नहीं बीच में क्या भी होगा और नहीं भी रगेगा ऐसी स्थिति में शायर अथवा विल प्रस अबिट थे अप्रस्टन थासद फ्रस्टन आट बस्टलि फ़रफ प्रस प्रस आप्रस्ट आट व्रस्ट अब्स प्रस्ट आट एंग प्रस्ट थे इंग प्रस्ट थे नहीं उगें ओड़िए celebration mark और यदी question word वाकिके बीच में हो यहाँ पर उस बात को भी मेंसर कर देता हूँ question word वाकिके मद्ध में तथा नहीं होने पर सब्सक्र पहले question word प्लाइस विल या शायर प्लाइस सब्जेक्ट प्लाइस नाट प्लाइस बी प्लाइस वर फर्स्ट धन आएंजी और उसके बाल में आप्जेक्ट रिप्ते हैं कोई श्रमारवर के देंगे । अब ये आपके सामने फार्मूल आ गया अब यहाँ पर ये दू फार्मूले आ गये इन दोनों फार्मूले के जाम्पर्स भी आप देख़ेंगे ये पहला है जम पर क्या राजू बीद नहीं गा रहा होगा अब जब किसकाल बात बनाएंगे तो हम लिखेंगे राजू के हिसाब से विल राजू नाट भी सिंगिंग दसांग क्या राजू गी नहीं गा रहा होगा अब यह आपका पहला है दूसरा एक जांपल कुना देखिए दूसरा एक जांपल में हम क्या क्यों कहां कब कैसे आज जो क्वेशन वर्ड्स हैं उनको आप बतारा चाहते हैं को एक जांपल नंबर टू लड़के कप्षा में क्यों नहीं लड़ रहे होंगे लड़के कप्षा में क्यों नहीं लड़ रहे होंगे अब इसका अनबात बनाएंगे तो हम कहेंगे क्यों की इंग्लिस पहले वाई विल दब्वाइज नाट बी लड़ रहे आठाट क्वेरलिंग क्वेरलिंग विश लड़ाई जड़ा करना कख्षा में है वैसा फाइटिंग नहीं होती है क्वेरल होती है बच्चों के बीच में ते भी हमको ध्यान देना है तो लिखेंगे यह हमारा संटेंस कंप्रीट हुआ एक चीज़ आपको मैं और बताना चाहता हूं जिसको आप नोट कहिके आप लिए नोट नोट या विशेश यदि वाक्य में कितने कौन शा या कौन शी प्रश्णवाचक सब्दों तो इन सब्दों के बाद कि इन से संबंदित तो कि नाउन लिखा जाता है अब देखिए इसलिए यहां पर रिमार्केवल बात है क्यों अभी मैंने उपर आपको बता दिया है कि कोईशन वर्ड आ गया हो तो सीदे सीदे वह कौन सी पुस्तक नहीं पढ़ रहा होगा अब यहां पर ध्यां दीजिए अब सबसे पर इसमें कौन सी पुस्तक यहां पर लिखेंगे विच बुक अब इसके बात में विल विच बुक विल यही नाट बी रीडिंग कुशर्वर्ड एक्जाम्बा नमर्टू उसका भाई प्रति दिन कितनी पुस्तकें विच रहा होगा एक की ध्यान के अब यहां पर ऐसा नहीं है कि हम यह भूल गए है कि इसमें नहीं आया है अब ऐसी कंडिशन फैसा यहां पर नहीं है और इसमें नहीं मैंने थोड़ दिया है यहां पर क्यवला आपको समझाना है कि जहां तर मंचे कितने आया है तो हमारा संपडर के चुलिघ भी हो सकता है ऐसलि कि प्रतिदिन कितनी कुल के भेच रहोगा कि इतनी पुष्टकें तो है लिखेंगे नंबर की बात है आपर, है लिखेंगे how many, how many books, his brother, how many books, how many books will his brother be, इतनी पुष्टकें बेंच रहा होगा, अब इसका हम बात बनेगा how many books will his brother be selling daily, और इस sentence को बनाने के बाद में हम जो आप बताना चाहते थे, वो future continuousance का अनुबाद पूरा हुआ, फिर वही बात है आपने इसको कहीं पूरा देखा होगा, ठीक से पूरा समझा, तो मैं विश्वास करता हूं कि निश्चित रूर से आप पूरा का पूरा वीडियो देखने के बाद में अनुबाद अवस्ति बना लेंगे, यदि आपको किसी प्रकार की कोई समस्या है, तो करता है chi कुई मीज पूरा के अवस्ति बना लेंगे, बात विवस्ति एन आपता है सक एम आपको किस सम्तिया में विदरोस, यदिट उलगा है, आपको कि ऩल निशने के अशने को से वेबना है अन के जापको किसी दय है कर द 언제्समाता है, तो मैं विश्बाद भीवस्ति